Hello everyone, good morning, नमस्कार। 19 March 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। जैसा कि मैंने कल बताया था कि the Hindu 19 March को अपना newspaper पब्लिश नहीं करेगा, लेकिन हम लोग the Hindu की जो वेबसाइट है वहां से कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ को डिस्कशन कर सकते हैं। मैंने 15 इंपॉर्टेंट न्यूज़ को डिस्कशन किया है या 15 इंपॉर्टेंट न्यूज़ को इसके अंदर इंक्लूड किया है, जिसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। क्योंकि newspaper पब्लिश नहीं हुआ है तो इसकी पीडीएफ जनरेट नहीं होगी, तो ये एक जानकारी है। कई बार मैंने देखा कि ऐसी इन्फॉर्मेशन के बाद भी नीचे कमेंट होते कि पीडीएफ पीडीएफ पीडीएफ, तो वो अवेलेबल आज नहीं होगी। तो सबसे पहले बात करेंगे Great Barrier Reef suffer wide spread coral bleaching. Basically अगर आप ऑस्ट्रेलिया का मैप देखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया का जो वेस्टर्न बॉर्डर है वहाँ पर बड़ी संख्या में इस तरीके से कोरल रीफ्स की एक इंपॉर्टेंट लेयर है जिसको ग्रेट बैरियर रीफ भी बोला जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है मरीन लाइफ के लिए या उसके साइकिल को लिए को लेकर, लेकिन ये कई बार न्यूज़ में रहते कि बड़े लेवल पर मास ब्लीचिंग होती है, यानी कोरल ब्लीचिंग होती है, या एक तरीके से न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है कहीं ना कहीं कम हो जाती है, या क्लाइमेट चेंज की वजह से इम्पैक्ट पड़ रहा है, जिसकी वजह से मरीन लाइफ को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। ग्रेट बैरियर रीफ बहुत इंपॉर्टेंट है ऑस्ट्रेलिया के लिए। क्यों इंपॉर्टेंट है? एक तो उनकी इकोनॉमी का एक इम्पोर्टेंट एक तरीके से इवेंट है, और दूसरा टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये न्यूज़ में क्यों है? गवर्नमेंट एजेंसी ने रिपोर्ट किया है कि यहाँ पर बड़े लेवल पर हाई ओशन टेम्परेचर की वजह से after mass bleaching of two year यहाँ पर कंटिन्यू यहाँ पर देखने को मिला कि ग्रेट बैरियर रीफ सफ़र कर रही है wide spread and severe coral bleaching. इसके अलावा ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती है क्योंकि आ, इसके ठीक तीन दिन बाद ही यूनाइटेड नेशन का डेलीगेशन जो एक्सेस करेगा कि क्या इस साइट को, ग्रेट बैरियर रीफ को जो वर्ल्ड हेरिटेज के अंदर लिस्टिंग किया जाना चाहिए, उसको डाउनग्रेड किया जाए या नहीं किया जाए। एक पर्टिकुलर साइट को अगर वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर इंक्लूड किया जाता है तो उसकी इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस होती है। अगर उससे डिग्रेड किया जाएगा तो ये ऑस्ट्रेलियन इकोनॉमी को, ऑस्ट्रेलिया की इमेज को भी कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचाएगा। इसके अलावा यहाँ पर कई सारे इंडिकेशन है कि बहुत सारे फैक्टर्स है कि कोरल ब्लीचिंग की वजह से जो है बहुत सारे ऐसे स्पीसीज, ऐसी मरीन स्पीसीज जो है वो कहीं ना कहीं उनको नुकसान पहुंचेगा, और इसमें बहुत सारे फैक्टर है। और इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि वेरिएबल बहुत ज़्यादा है कि माइनर से लेकर सीवर तक इसका इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर आप बात करें रीफ जो कंटिन्यू सफ़र कर रही है ब्लीचिंग के मामले में, चाहे 2016 हो, 17 हो, 20 हो, और इसके अलावा बहुत सारी ऐसे एनवायरमेंटल एजेंसी जैसे ग्रीन पीस एक एनजीओ है, वो कई बार न्यूज़ में रहता है भारत में भी। तो ऑस्ट्रेलिया में जो ग्रीन पीस काम करता है उन्होंने बताया कि कोरल ब्लीचिंग जो है ला नीना एक वेदर पैटर्न है जो कि पैसिफिक ओशन टेम्परेचर को कूल करता है। इसी तरीके से अल नीनो होता है जो पैसिफिक ओशन टेम्परेचर को वार्म करता है, यानी गर्म एक तरीके से इसको बोलते हैं। दोनों का impact Indian economy sorry Indian मानसून पर पड़ता है, इंडिया में वेदर सिस्टम पर इसका भी इम्पैक्ट पड़ता है। इसके अलावा ये क्लियर कट इम्पैक्ट है कि क्लाइमेट चेंज का ह्यूज इम्पैक्ट यहाँ पर हुआ और ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट कहीं ना कहीं कोरल को प्रोटेक्ट करने में फेल रही है, ये कुछ जानकारियाँ दी गई। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि लगातार कोल को बर्न करना, ऑयल और गैस का इस्तेमाल करना, जिसकी वजह से जो कोरल रीफ है उसको कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा है। पिछले साल जुलाई में भी यूनेस्को की जो मीटिंग हुई थी यूनाइटेड नेशन कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन को लेकर कि क्या ऑस्ट्रेलिया का जो स्टेटस है उसको डाउनग्रेड कर दिया जाना चाहिए। हालांकि उस टाइम ऑस्ट्रेलिया इस चीज़ से बच गया था, लेकिन अभी ये इंपॉर्टेंट मीटिंग होगी, क्या ऑस्ट्रेलिया का एक तरीके से जो वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी के अंडर एक स्टेटस है वर्ल्ड हेरिटेज लिस्टिंग के अंदर, क्या इसको डाउनग्रेड किया जाएगा और अगर डाउनग्रेड किया जाएगा तो क्या इसके इम्पैक्ट हो गए ऑस्ट्रेलियन इकोनॉमी पर, ये कई सारे सवाल आप लोगों के सामने होंगे। अब आप लोगों के लिए सवाल है, जब हम यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की बात कर रहे हैं, वर्ल्ड हेरिटेज स्टेटस की बात कर रहे हैं, आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि भारत में इस टाइम पर कितनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है और 2020, 21 और 22 पिछले तीन सालों में भारत में कौन-कौन सी नई साइट जो इंक्लूड करी गई है। 2020 को आप छोड़ भी दीजिए, 2021 में जो इम्पोर्टेंट साइट्स इंक्लूड करी गई इंडिया में वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंडर, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद सेकंड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे। रिसेंटली आप सबने पढ़ रहा पढ़ा होगा या पढ़ रहे होंगे कि रशिया और यूक्रेन के बीच में जो कन्फ्लिक्ट है उन सब के बीच में एक रिपोर्ट आई कि चाइना यूक्रेन को, सॉरी रशिया को मिलिट्री और इकोनॉमिकली सपोर्ट कर रहा है। ये कुछ यूएस के newspaper में जो है पब्लिश हुई थी, हालांकि चाइना इसको डिक्लाइन करता है। इन सब के बीच में चाइनीज़ प्रेसिडेंट और यूनाइटेड स्टेट के प्रेसिडेंट, इनके बीच में एक वर्चुअल कॉल होती है, यानी एक तरीके से जैसे जूम मीटिंग होती है, हालांकि जूम में बहुत सारे होते हैं, आप बोल सकते हैं वीडियो कॉल हुई। और वीडियो कॉल के थ्रू जो है यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडन ने चाइनीज़ काउंटर पार्ट शी जिनपिंग को कहा कि अगर इस तरह की चीज़ें करेगा या चाइना इस तरीके इनडायरेक्टली सपोर्ट करेगा रशिया को इकोनॉमिक और मिलिट्री असिस्टेंट के बेसिस पर, तो उसके इम्पैक्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा वर्स होंगे। इवन चाइना के मिनिस्ट्री ने इसके बारे में ये नहीं बताया कि आ, उनका क्या रिएक्शन था, लेकिन ये बताया गया कि जो कन्फ्लिक्ट एंड कन्फ्रंटेशन है इससे कोई किसी के इंटरेस्ट में नहीं है, नॉट इन एनी वन, इससे किसी को कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। बट यहाँ पर ये बता, ये नहीं बताया कि रशिया पर ब्लेम को लेकर उन्होंने कुछ नहीं बोला और आने वाले टाइम में उनका क्या स्टैंड होगा। इनके अलावा वाइट हाउस की जो प्रेस सेक्रेटरी है जेन सैकी, इन्होंने ये लगातार एक्टिव है। पिछले कुछ दिनों पहले जब आप देखेंगे भारत के बारे में न्यूज़ आई कि भारत रशिया से ऑयल परचेज करेगा, तब ये बोल रहा था, सेम स्टेटमेंट इनकी नज़र आएगी कि चाइना को यहाँ पर मेंशन किया गया है, चाइना को डिसीजन लेना है कि वो हिस्ट्री में कहाँ पर स्टैंड करना चाहता है और उनके एक्शन से ये इंडिकेट होगा। सेम इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में इन्होंने मेंशन किया था। इनके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे इनमें बताया कि सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर जो डिस्कशन किया गया कि इकोनॉमी जो है अगर सैंक्शन लगेगी इनके ऊपर तो कहीं ना कहीं उसके इम्पैक्ट जो है वो चाइना के ऊपर भी होंगे। अगर चाइना इस तरीके से मिलिट्री और एक तरीके से इकोनॉमिक असिस्टेंट प्रोवाइड करेगा तो जो एक तरीके से सैंक्शन लगाए गए वेस्टर्न कंट्री से उनको अंडरमाइन हो जाएंगे। अगर चाइना अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटी एज यूजुअल रखता है रशिया से तो रशिया पर जो प्रतिबंध लगे हैं वो कहीं ना कहीं उसका कोई मायने नहीं रहेंगे। इसके अलावा conflict not in any one interest, Xi Jinping ये बोल रहे हैं कि भाई कन्फ्लिक्ट किसी के हित में नहीं है, शांति से रहिए, पीस एंड सिक्योरिटी बरकरार रखिए, इंटरनेशनल कम्युनिटी को एक साथ लेकर चलिए। और इसी तरीके से उन्होंने वार्निंग भी दी यूनाइटेड स्टेट को कि ताइवान इश्यू को लेकर बायलैटरल इश्यू टाई जो है वो एक तरीके से डिसरप्ट हो सकते हैं और आपकी जो पॉलिसी है ये इसी इश्यू को मिस हैंडल करने वाली, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। डिफरेंसेस दोनों कंट्रीज़ के बीच में है बट आपको इनको ब्रिज करना पड़ेगा, राइट। इसके अलावा अगर आप देखेंगे इनके बहुत सारे ऑफिसर जो है वो लगातार डिस्कशन कर रहे हैं वाइड रेंज ऑफ एजेंडाज को लेकर, जिसमें रशियन इन्वेजन ऑफ यूक्रेन जो है वो पार्ट ऑफ द एक significant part of the agenda जो है वो है। कौन कौन पार्टिसिपेट कर रहे हैं ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है। इंडिया की तरह चाइना भी अब्सटेन कर रहा है मॉस्को को लेकर लगातार, जो भी एक तरीके से वोटिंग को लेकर आता है प्रपोजल, चाहे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल हो या यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली हो, इंडिया लगातार अब्सटेन कर रहा है। सेम चीज़ें जो है चाइना भी अब्सटेन कर रहा है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जियोपॉलिटिक्स को ऑब्जर्व करना, देश दुनिया में हो क्या रहा है और किस तरह के इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद जो टाइटल दिया गया, India has the right to buy Russian oil. अभी रिसेंट में जो रिपोर्ट आई थी कि भारत की इंडियन ऑयल कंपनी और एक दो कंपनियां और है जो रशिया से तेल खरीदेंगी। क्यों खरीदेंगी? रशिया पर वेस्टर्न कंट्रीज़ के सैंक्शन लगने के बाद रशिया को नए बायर चाहिए, नए खरीदार चाहिए, और अगर वो डिस्काउंटेड ऑयल भारत को प्रोवाइड कर रहा है तो भारत को खरीदने चाहिए। और हालांकि इसको लेकर यूनाइटेड स्टेट थोड़ा नाराज़ नज़र आता है, वो ये बोलता है कि भाई भारत को इस तरह की चीज़ों से बचना चाहिए क्योंकि रशिया पर सैंक्शन लगाए गए हैं। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है, रशिया पर जो सैंक्शन लगे हैं अभी तक, वो सैंक्शन मोस्टली यूएस और उनके अलाइज के द्वारा लगाए गए हैं। यूनाइटेड नेशन के द्वारा ऑफिशियली एक तरीके से सैंक्शन जो है कि कोई कंट्री तेल नहीं खरीद सकती, इस तरह का कोई सैंक्शन फिलहाल नहीं है। तो यहाँ पर मेंशन किया गया, पहली बात तो ये कि रशिया से क्यों तेल खरीदना चाहिए। अभी भी जर्मनी, इटली, फ्रांस और नीदरलैंड रशियन ऑयल और गैस के सबसे बड़े खरीदार हैं। और इसके अलावा भारत की तो एनर्जी यानी हम लोग ऑयल काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं और कंप्लीट एनर्जी चाहे नेचुरल गैस हो या ऑयल हो, इन सब के लिए इंपोर्ट पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करते हैं। यहाँ पर ये कहा गया कि ये जो एनर्जी का जो इशू है इसको पॉलिटिसाइज नहीं करना चाहिए और इंडिया ने फेयरली स्ट्रांगली जस्टिफाई किया कि हम रशियन रशिया से एक तरीके से एनर्जी परचेज करेंगे और ये हमारा राइट है। यूनाइटेड स्टेट लगातार ये बोल रहा था कि भाई रशिया से आप ऑयल एंड गैस मत खरीदिए। यूनाइटेड स्टेट की फॉरेन पॉलिसी को आप ऑब्जर्व करिए, यूएस लगातार ऐसा क्यों कर रहा है, वेस्टर्न कंट्रीज़ को, वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज को ऐसा क्यों बोल रहा है कि अगर रशिया से तेल नहीं खरीदेंगे, गैस नहीं खरीदेंगे तो अल्टरनेट क्या होगा कि वो यूएस से खरीदे। और यूएस एक कंप्लीट कैपिटलिस्ट कंट्री है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में वो अपने अपने हिसाब से फॉरेन पॉलिसी को इंडिकेट करता है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में इंडिया की जो एनर्जी सेक्टर है, लगभग 80 परसेंट से ज़्यादा हम फ्यूल जो इंपोर्ट करते हैं। तो इस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर मेंशन भी किया कि जो सेल्फ सफिशिएंट कंट्री है वो आ, इस तरह की जो बात बोलते हो क्रेडिबल नहीं है। इस तरह की चीज़ें मेंशन की गई कि रिस्ट्रिक्ट कर देना कि कोई कंट्री रशिया से ऑयल या गैस ना खरीदे, ये अपने आप में आ, उनकी खुद की जो क्रेडिबिलिटी है उस पर क्वेश्चन मार्क लगाती है। इसके अलावा आ, हमने the Hindu के अंदर पढ़ा था कि इंडिया की एनर्जी की मेजर जो कंपनीज है वो रशिया से ऑयल एंड गैस परचेज करेगी डिस्काउंटेड रेट पर। अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में कई सारी हाई लेवल की विजिट होने वाली है, जैसे नाइनटीन एंड ट्वेंटी आज और कल दो इम्पोर्टेंट डे जो है Japanese prime minister Fumio Kishida जो इंडिया में आएंगे और 14 इंडिया जापान समिट में पार्टिसिपेशन करेंगे। इसी तरीके से Australian prime minister Scott Morrison के साथ भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब की 21 मार्च को वर्चुअल समिट होने वाली है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे British foreign secretary Liz Truss ये इंडिया में आएंगी और three important country Australia, Japan और यूके, इन्होंने रशिया पर हैवी सैंक्शन इम्पोज किए हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में क्या डिप्लोमेटिक प्रेशर जो भारत पर बनाया जा रहा है कि वो रशिया से तेल न खरीदे, इसके कोई इम्पैक्ट होंगे? जैसे कि मैंने बताया था, जो वाइट हाउस की स्पोक्स पर्सन है इनकी सेम स्टेटमेंट है कि भारत को डिसाइड करना है कि आप रशिया की लीडरशिप को सपोर्ट कर रहे हैं कि इस, अगर आप ऑयल खरीदेंगे तो आप इनडायरेक्टली रशिया की लीडरशिप को सपोर्ट कर रहे हैं और हिस्ट्री बुक्स में आपको कहाँ पर एक तरीके से इंडिकेट किया जाएगा, ये कुछ चीज़ें हैं। देखो, भारत पर प्रेशर डेफिनेट सी बात है पूरे वेस्टर्न कंट्रीज़ का और डेवलप्ड कंट्रीज़ का, लेकिन भारत के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है अपनी एनर्जी रिक्वायरमेंट को कंप्लीट करना। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे रशिया के अगेंस्ट, रशिया ने जो यूक्रेन के अगेंस्ट जो है मिलिट्री ऑपरेशन चलाया था, इस कॉन्टेक्स्ट में रशिया के against western country, European country लगातार सैंक्शन जो है वो इम्पोज कर रही है। लेकिन एक अलग चीज़ देखिए आप कि इन सब के बीच में भी रशिया से ऑयल और गैस जर्मनी, इटली, फ्रांस जैसे नीदरलैंड, यूरोपियन कंट्री और इनके अलावा जो फ्रंट लाइन स्टेट है पोलैंड, लिथुआनिया, रोमानिया, फिनलैंड, ये भी बड़ी क्वांटिटी में रशियन क्रूड ऑयल को परचेज कर रही है। तो जो प्रेशर है वो काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड है और इसी तरीके का प्रेशर जो ईरान और वेनेजुएला पे के दौरान भी या जो पास्ट में भारत पर एक तरीके से प्रेशर क्रिएट किया गया और तब हमें अल्टरनेट सोर्स ऑफ एनर्जी की तरफ देखना पड़ा जो कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। हमने एक दो दिन पहले पढ़ा, नितिन गडकरी साहब ने स्टेटमेंट दी थी कि भारत का जो फ्यूल इंपोर्ट है एट टू नाइन लाख करोड़ के आसपास है, आने वाले टाइम में ट्वेंटी फाइव लाख करोड़ के आसपास हो सकता है। इस कॉन्टेक्स्ट में हाई इंपोर्ट डिपेंड में डिपेंडेंसी जब होती है तब एक पर्टिकुलर कंट्री पर या कुछ रीजन्स पर डिपेंड करना ये भारत के लिए बहुत ज़्यादा हायर कॉस्ट इंडिकेट करेगा। दूसरा, यूक्रेन क्राइसिस के इम्पैक्ट क्या हुए, बहुत इंपॉर्टेंट एक गैस पाइपलाइन थी जिसका नाम है नॉर्ड स्ट्रीम टू, 1230 किलोमीटर की गैस पाइपलाइन है रशिया टू जर्मनी, तो इसको फ़िलहाल के लिए रोक दिया गया है। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे कि जो एक प्रेशर क्रिएट किया गया रशिया के ऊपर, उसकी वजह से क्रूड ऑयल की कीमत जो है वो इंक्रीज हुई और तेल की कीमत बढ़ने से होगा क्या, भारत क्योंकि अस्सी परसेंट तेल इंपोर्ट करता है, इंडियन करेंसी की वैल्यू कमज़ोर होगी, भारत पर भारत का जो इंपोर्ट बिल है वो इंक्रीज होगा और अगर हम कच्चा तेल महंगा खरीदेंगे तो हमारे कंज्यूमर जो होंगे, हमारे जो लोग होंगे उनको महंगा तेल मिलेगा और उस कॉन्टेक्स्ट में इकोनॉमी का जो साइकिल है वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होगा। और भारत क्योंकि कोविड नाइन्टीन से अपने आप को रिकवर करने की कोशिश कर रहा है, उस कॉन्टेक्स्ट में इस तरह की चीज़ें अपने आप में चैलेंजिंग है। इसके अलावा बेसिकली रशिया पर बैन लगाने का एक बड़ा रीज़न ये भी कि वेस्टर्न पावर को इस पूरे सिनेरियो का बेनिफिट मिले। और जैसे स्विफ्ट पेमेंट सिस्टम होता है, स्विफ्ट का मतलब क्या होता है, बेसिकली इंटरनेशनल जो ट्रांजैक्शन होती है उसको एक इंस्टेंट मैसेजिंग में या बोल सकते हैं उस प्रोसेस को स्मूथ करता है स्विफ्ट पेमेंट गेटवे, और उससे रशिया को बैन कर देना, इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से इश्यू क्रिएट होते हैं। हालांकि French finance minister Bruno Le Maire ने ये बोला था कि जो ये मेजर है ये फाइनेंशियल न्यूक्लियर वेपन की तरह है कि अगर आप एक कंट्री को स्विफ्ट से बैन कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं एक ऐसा फाइनेंशियल मेजर का इस्तेमाल कर रहे हैं जिससे उस कंट्री की इकोनॉमी ही कहीं ना कहीं डैमेज होगी, उसको काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे। आगे बढ़ते हैं, देखो जब एनर्जी की बात हो रही है, ऑयल की बात हो रही है, तो एक कंट्री का जिक्र करना बहुत ज़रूरी है, वो है Iran. Ready to meet India's energy need. Iran के जो एम्बेसडर है भारत में, ये इनकी स्टेटमेंट है कि अभी ऑफर क्या दुनिया भर की कंट्री, ये भी एक तरीके से यूएस का प्लान ये है कि रशिया पर जो डिपेंडेंसी है पूरी दुनिया उसे कट आउट करे और ईरान और वेनेजुएला जो इससे पहले सैंक्शन इनके ऊपर थे उनको थोड़ा सा रिलैक्स कर दिया जाए। इवन ओपेक कंट्री, ओपेक मतलब organisation of petroleum exporting country या तेल के निर्यातक की जो ग्रुप है, वो कंट्री है, उसके अंदर ये पूरी की पूरी चीज़ें मेंशन है। यहाँ पर बताया गया कि ईरान जो है सेकंड लार्जेस्ट ऑयल सप्लायर था इंडिया में, बट यूनाइटेड स्टेट के जो प्रेसिडेंट थे डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने ईरान को लेकर जो न्यूक्लियर डील थी उससे अपने आप को विड्रॉल कर लिया था और इनके ऊपर सैंक्शन को री इम्पोज कर दिया गया था, राइट। उसके बाद से भारत और ईरान का जो ट्रेड है काफ़ी ज़्यादा कम हो गया था। अगर रूपी और रियाल में ट्रेड मैकेनिज्म को फॉलो किया जाए और एक तरीके से कोई थर्ड पार्टी का इंटरमीडिएशन ना हो तो ये बहुत इंपॉर्टेंट और गेम चेंजर हो सकता है। इसके अलावा इंडिया जो है third largest oil importer and consumer है, 80% से ज़्यादा अपनी क्रूड ऑयल नीड को वो इंपोर्ट से कंप्लीट करता है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे भारत और ईरान के बीच में बार्टर लाइक अगर मैकेनिज्म सेट होगा तो ये इंडियन रिफाइनरीज को भी, इंडिया को भी और ईरान दोनों को बेनिफिट करेगा। इसके अलावा भारत और ईरान के बीच में 2019 में 17 बिलियन डॉलर का ट्रेड होता था, लेकिन अप्रैल जनवरी में ये 2 बिलियन डॉलर के आसपास हो गया, तो काफ़ी ज़्यादा कम आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर इनके एम्बेसडर ये बोल रहे हैं कि अगर दोनों कंट्री रुपी और रियाल ट्रेड मैकेनिज्म को फॉलो करते हैं तो इंडिया और ईरान का जो बायलैटरल ट्रेड है 30 बिलियन डॉलर तक जो है वो हो सकता है। ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ें है। अब आप लोगों के लिए ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव से दो क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन, ईरान की अगर आप ज्योग्राफी को लोकेट करना मैप में, ईरान के आसपास जितनी भी नेबरिंग कंट्री है वो आप नीचे कमेंट करेंगे। और सेकंड, यहाँ पर ओपेक के बारे में बात की जा रही है। ओपेक के अंदर इस टाइम पे टोटल नंबर ऑफ कंट्रीज़ कितनी है वो आपको मेंशन करना है। और इसके अलावा उसके फ्रंट में आपको लिखना है कि उन उन कंट्रीज़ में से कौन कौन सी जो मेजर कंट्रीज़ है वो उसके अंदर आती है। अगर आप सभी लिखना चाहते हैं तो सभी मेंशन कर सकते हैं, अदरवाइज आप मेजर कंट्रीज़ के बारे में ज़रूर मेंशन करें। ये जो ऑर्गेनाइजेशन हम पढ़ रहे हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओपेक हो या अगर आप देखेंगे ईरान काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, उसकी ज्योग्राफिकल बाउंड्री कैस्पियन सी या इस अलग अलग पर्शियन गल्फ के कॉन्टेक्स्ट में वो सारी चीज़ें हैं, लेकिन आपको इन कंट्रीज़ के बारे में मेंशन करना है। सेकेंड क्वेश्चन है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, हाई लेवल की जो एक टीम होगी यूनाइटेड स्टेट के ऑफिशियल की, वो इंडिया में विजिट करने वाली है। और यहाँ पर कई सारे जैसे सेक्रेटरी फॉर पॉलिटिकल अफेयर हो या दूसरे कुछ डिप्लोमेटिक जैसे साउथ एंड सेंट्रल एशिया के या सेक्रेटरी ऑफ ऑफ DEFENCE, ये भारत के अंदर आएंगे। और हाई लेवल का जो डेलीगेशन है कई सारे टॉपिक्स पर डिस्कशन करेगा। ये सिविल सोसाइटी और बिजनेस लीडर्स के साथ डिस्कशन करेंगे ताकि इकोनॉमिक पार्टनरशिप को स्ट्रेंथन किया जा सके और peace, prosperity, security, Indo Pacific region इसको लेकर फोकस किया जा सके। ये एक तरीके से इनकी कमिटमेंट का पार्ट है। इनके अलावा डेफिनेट सी बात है, जब रशियन इन्वेजन ऑफ यूक्रेन के बारे में डिस्कशन हो रहा है तो ये भी इनके एजेंडाज के अंदर भी होगा। लेकिन इस विजिट का एक मकसद ये भी है कि भारत और यूएस के बीच में two plus two dialogue, two plus two का मतलब होता है DEFENCE and foreign minister, Bharat के DEFENCE और फॉरेन मिनिस्टर और यूएस में जो उनके काउंटर पार्ट होंगे उनके बीच में आने वाले टाइम में डायलॉग्स हो। हालांकि कोविड की वजह से डिस्कशन होना था तो कई बार ये डिस्कशन जो है वो डिसकंटिन्यू हुआ या उसके बारे में प्रॉपरली फंक्शन नहीं हुआ। तो ये इसके बारे में भी एक थीम जो है वो तैयार करने के बारे में डिस्कशन है। तो ये कुछ जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद इससे पहले भी हमने पढ़ा था कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर के बीच में वर्चुअल समिट होने वाले, जैसे चाइना और यूएस के प्रेसिडेंट के बीच में वर्चुअल समिट हुई है, ठीक इसी तरीके से इंडिया और ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर के बीच में भी वर्चुअल समिट होगी। और इस वर्चुअल समिट में क्या क्या इंपॉर्टेंट एक इश्यूज़ को डिस्कशन किया जाएगा उसके बारे में बताया गया। 21 मार्च को ये समिट होने वाली है। दोनों का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होगा इस पूरे सिनेरियो में। यूक्रेन की सिचुएशन को लेकर, इंडो पैसिफिक की के इम्पैक्ट को लेकर, इन चीज़ों के अंदर डिस्कशन किया जाएगा। कैसे म्यूचुअल इकोनॉमिक रिकवरी पर फोकस किया जाए, क्या नई इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी हमारे लिए है, इनको लेकर। और इसमें यूक्रेन से लेकर इंडो पैसिफिक, म्यांमार, ये वाइड रेंज ऑफ डिस्कशन हो गए इन इस तरीके से समिट के अंदर। इसके अलावा दोनों साइड जो है एक शेयर्ड विजन जो है शेयर करती है किस मामले में, इंडो पैसिफिक में। इससे पहले 4 जून 2020 को भी भारत और ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर के बीच में वर्चुअल समिट हुई थी। तब भी भारत, तब एक तरीके से इन दोनों ने अपने रिलेशनशिप को कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप पर एलिवेट किया था। कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप का क्या मतलब होता है? देखो, एक होता है रिलेशन की कुछ फ्रंट में काम करते हैं। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब क्या कि हम एक केवल एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट पर डिपेंड नहीं है, हम अपने रिलेशन को डाइवर्स करते हैं और इसमें बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड होती है। इसके मामले में यहाँ पर आप जैसे समझेंगे कि DEFENCE और सिक्योरिटी से लेकर साइंस एंड टेक्नोलॉजी और क्रिटिकल मिनरल से लेकर क्लीन एनर्जी, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इसके अलावा जो ये समिट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बायलेटरल टाई चाहे वो क्रिटिकल मिनरल्स को लेकर हो, माइग्रेशन को लेकर हो, मोबिलिटी को लेकर हो, एजुकेशन को लेकर हो, इन सब को लेकर जो है वो डिस्कशन किया जाएगा। और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पिछले कुछ सालों में भारत और ऑस्ट्रेलिया के रिलेशन काफ़ी इम्प्रूव हुए हैं। और इसके अलावा जून 2020 में इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया ने मिलिट्री बेसिस को लेकर एक एग्रीमेंट किया था कि लॉजिस्टिक सपोर्ट जो वो प्रोवाइड करेंगे और सप्लाईज को लेकर हो, फैसिलिटेशन को लेकर हो और DEFENCE कोऑपरेशन को दोनों कंट्रीज़ बढ़ाएंगी। इनके अलावा ऑस्ट्रेलिया और इंडिया दोनों मालाबार नेवल एक्सरसाइज के अंदर भी पार्टिसिपेट करते हैं, जैसे नवंबर 2020 में जो मालाबार एक्सरसाइज हुई थी उसके कॉन्टेक्स्ट में, और इस बार जो मालाबार एक्सरसाइज होगी उसके अंदर भी ऑस्ट्रेलिया ने पार्टिसिपेशन किया था। और इसी तरीके से क्योंकि मालाबार एक्सरसाइज में चार कंट्री पार्टिसिपेट करती है, यूएस, जापान, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, और यही चारों कंट्री जो है वो क्वाड ग्रुप के मेंबर कंट्री भी है।
इसके बाद बात करेंगे वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जो रिलीज़ कर दी गई है। और वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में मैं पहले आपको रैंकिंग बता देता हूँ। जैसे फिनलैंड जो है पहले नंबर पर कंट्री रही है, डेनमार्क जो है सेकंड नंबर पर कंट्री रही है और आइसलैंड जो है वो थर्ड नंबर पर रही है। ठीक है, ये तो होगी कुछ कंट्रीज़ के बाद। अब बात करेंगे इंडिया की पोजीशन कहाँ पर है। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि हम पाकिस्तान इस तरह की कंट्री से भी काफ़ी ज़्यादा पीछे हैं, नेपाल से पीछे हैं, पाकिस्तान से पीछे हैं, इसके अलावा इराक से भी पीछे हैं और नाइजीरिया इस तरह की, माली इस तरह की कंट्री से काफ़ी पीछे आपको नज़र आएंगे। इंडिया की जो रैंकिंग है 136 है। ठीक है, इसके अलावा जो लास्ट में जो थ्री कंट्री आती है वो आती है अफगानिस्तान, लेबनान और जिम्बाब्वे। पहले तीन हमने पढ़ी, लास्ट की तीन पढ़ी और इंडिया की जो रैंकिंग है 136, राइट। इसमें जीरो से टेन तक का एक स्कोर होता है, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे अभी कि क्या इसके इम्पैक्ट होते हैं और कैसे बेसिकली पूरी की पूरी चीज़ें जो है वो इंडिकेट करती है। अब बात करते हैं क्योंकि फिनलैंड जो है इसमें एक इम्पोर्टेंट कंट्री है जो वर्ल्ड हैप्पीनेस नेशन के अंदर लगातार पाँचवें साल पहले नंबर पर ये बनी हुई है और यूएन स्पॉन्सर्ड इंडेक्स जिस जो अफ़गानिस्तान को अनहैप्पीस्ट कंट्री बनाता है, इसके ठीक ऊपर लेबनान है और उसके ठीक ऊपर जो है वो जिम्बाब्वे है, राइट। और ये रिपोर्ट हालांकि रशियन इन्वेजन ऑफ यूक्रेन से पहले कहीं ना कहीं इंडिकेट करी गई है। इसमें 146 कंट्रीज़ का इंडेक्स है। इसके अलावा क्योंकि अफ़गानिस्तान में जब एक तरीके से नाटो फोर्सेज ने विड्रॉल किया तो वहाँ पर सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा इश्यूज है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, तो पॉसिबिलिटी थी कि इस कंट्री की रैंक सबसे नीचे रहे। और वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में अगर आप देखेंगे पिछले 10 सालों में हैप्पीनेस को इंडिकेट करती है इकोनॉमिक और सोशल डेटा के बेसिस पर। इसके अलावा इसमें स्केल होता है जीरो से लेकर दस तक का और उसके बेसिस पर ये इंडिकेट करती है। अगर मान लेते दस के आसपास स्केल है कि हैप्पी कितनी है तो उस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर नज़र आती है। नॉर्थर्न यूरोपियन कंट्री जो है डोमिनेट करती है, डेन्स हो, फिनिश हो, इसके अलावा आइसलैंडिक और स्विस और डच, इस तरह की जो कंट्रीज है, यानी नॉर्थर्न यूरोपियन कंट्री इसमें आपको लीडिंग कंट्री नज़र आएगी। यूएस का रैंक 16 है, इस जो ब्रिटेन से एक आगे, फ्रांस जो है वो बीसवीं नंबर पर है और हाईएस्ट रैंकिंग कंसिडरेशन किया जाता है। इसके अलावा इसमें कई सारी चीज़ों को इंडिकेट करते हैं कि जीडीपी से लेकर सोशल सपोर्ट, पर्सनल फ्रीडम और लेवल ऑफ करप्शन, इन चीज़ों को इंडिकेट किया जाता है। इनके अलावा इसके अंदर अब की बार एनालिसिस किया गया कि कंट्रीज़ के अंदर बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर एनजाइटी और सैडनेस इंक्रीज हुई है, लेकिन एंगर जो है वो उसकी फीलिंग कहीं ना कहीं कम हुई है। हालांकि जो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट को लेकर काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी किया जाता है और इवन क्रिटिसिज्म ये भी किया जाता है कि फिनलैंड को जो लगातार टॉप फाइव पर बने हुआ है तो वहाँ पर क्या सब कुछ इतना सही है, इसको लेकर इस रिपोर्ट को क्रिटिसिज्म किया जाता है। बहुत सारी चीज़ें होती है कि वर्ल्ड हैप्पीनेस को इंडिकेट करने के लिए फॉरेस्ट एरिया के बारे में लेक्स हो, वेल फंक्शनिंग पब्लिक सर्विसेज हो, इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे लो लेवल ऑफ क्राइम हो, इनइक्वलिटी जो है कम से कम हो, राइट, ये सारी चीज़ों को लेकर इंडिकेट करते हैं। और नॉर्डिक कंट्रीज इसके अंदर टॉप रैंकिंग पर अभी भी बनी हुई है, तो फिनलैंड बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है। इसके बाद बात करेंगे वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, बहुत इंपॉर्टेंट यूनाइटेड नेशन की एजेंसी है जिसको नोबेल पीस प्राइज़ भी मिल चुका है। तो इसने कहा कि भाई यूक्रेन इशू की वजह से एक तो सप्लाई चेन डिस्टर्ब हो रही है, प्राइस इंक्रीज हो रहे हैं, ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई कि यूक्रेन में एक तरीके से जो इंफ्रास्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय हो रहा है उसकी वजह से बहुत सारे ग्रोसरी स्टोर जो है या वेयर हाउस जो है वो एम्प्टी हो रहे हैं, खाली हो रहे हैं और सप्लाई चेन डिस्टर्ब हो रही है क्योंकि वहाँ पर ड्राइवर्स को लेकर इनसिक्योरिटी हो रही है तो वो मूवमेंट नहीं हो पा रही है प्रॉपरली। इनके अलावा यूक्रेन में जो जिस तरह की सिचुएशन है उस कॉन्टेक्स्ट में वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का जो प्रोग्राम होता है या इनिशिएट होता है वो भी कंटिन्यू वर्क नहीं कर रहा है। यूक्रेन क्राइसिस की वजह से फूड सिक्योरिटी ग्लोबल लेवल पर हमें देखने को मिलती है और हंगर्स के मामले में एक कोलेट्रल हंगर की जैसी चीज़ें, खासकर हंगर हॉट स्पॉट्स के अंदर ये एक बड़ा है। इसके अलावा फूड प्राइसेस जो है ऑल टाइम हाई है, जैसे 71 मिलियन जो है पे करती है मंथ बेसिस पर फूड को लेकर। तो इन्फ्लेशन यहाँ पर हुआ है और इन्फ्लेशन की वजह से ये सप्लाई साइड भी और प्राइसेस की वजह से भी इनका जो फंक्शन है वो इम्पैक्ट हुआ है, इसके बारे में जानकारी दी गई। इसके बाद बात करेंगे National Commission for Scheduled Tribe is dysfunctional, यानी National Commission for Scheduled Tribe जो है वो डिसफंक्शनल है, प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रहा है। हाउस पैनल की रिपोर्ट, हाउस पैनल मतलब पार्लियामेंट्री पैनल की रिपोर्ट है जिसके बारे में जानकारी दी गई है। National Commission for Scheduled Tribe has been dysfunctional for the last four year और ये सिंगल रिपोर्ट जो है उन्होंने एक भी सिंगल रिपोर्ट जो है पार्लियामेंट में डिलीवर नहीं करी, ये जानकारी दी गई है पार्लियामेंट्री पैनल के द्वारा। और इसके अलावा इसमें ये बताया गया कि इंदिरा सागर पोलवरम प्रोजेक्ट जो आंध्र प्रदेश, जिसमें ट्राइबल पॉपुलेशन को लेकर कहीं ना कहीं रिहेबिलेशन को लेकर न्यूज़ में है, रिहेबिलेशन, रीसेटलमेंट या डिस्प्लेस्ड, इसको लेकर भी इनकी कोई पर्टिकुलर रिपोर्ट नहीं है। और राउरकेला स्टील प्लांट को लेकर भी पर्टिकुलर इसमें ऐसी कोई रिपोर्ट जो वो पेंडिंग है। तो इसको लेकर जो कमेटी है सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट को जिसको हेड कर रही है बीजेपी की एमपी है रमा देवी, उन्होंने पाया कि लगातार ये रिपोर्ट जो है वो एक तरीके से विदहेल्ड की गई है, यानी Union Ministry of Tribal Affair भी इस पूरे सिनेरियो में डिसफंक्शनल नज़र आती है। इसके अलावा क्योंकि अगर ऐसा होगा तो जो, क्योंकि इसको सिविल कोर्ट की पावर है, इन्वेस्टिगेशन और इंक्वायरिंग को लेकर ये प्रॉपरली अगर फंक्शन नहीं करेगी तो शेड्यूल्ड ट्राइब्स के जो राइट्स एंड सेफगार्ड है इसको भी कहीं ना कहीं उससे डेप्रिवेशन करेगी या उनसे उनको एक तरीके से बोलते हैं जिसको एक्सेस नहीं कर पाएंगे। और बहुत सारी रिपोर्ट जो है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर के अंडर जो है वो पेंडिंग पड़ी है, इसके बारे में जानकारी दी है, या तो वो डिले हो रही है या फिर उनके ऊपर कोई अंडर प्रोसेस जो है वो शो करता है। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि 2021-22 में भी बहुत सारी रिपोर्ट जो है पब्लिश है, जिसकी वजह से रेजोल्यूशन पेंडेंसी कंप्लेंट जो है वो लगातार इंक्रीज हो रही है, 50% से भी ज़्यादा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। अब आप लोगों के लिए थर्ड क्वेश्चन है, जब हम बात कर रहे हैं national commission for scheduled tribes, आपको नीचे कमेंट कर रहे हैं कि भारत के संविधान में national commission for tribal affair जो है ये किस आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया है, ये आप लोगों के लिए सवाल है। इसके बाद दो इम्पोर्टेंट एक्सप्लेन सेक्शन के टॉपिक है, जिसमें एक है केमिकल एंड बायोलॉजिकल वेपन को लेकर इंटरनेशनल रेगुलेशन क्या है जो रशिया को बाइंड करेंगे, और एक प्लास्टिक ट्रीटी को लेकर है। रिसेंट में केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। रशिया और यूएसए एक दूसरे पर एलिगेशन लगाते हैं यूक्रेन वॉर के दौरान कि इसका इस्तेमाल होने की पॉसिबिलिटी है। हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्या है कि केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन को लेकर इंटरनेशनल रेगुलेशन क्या है, रूल्स एंड रेगुलेशन क्या है, उसके बारे में हमें पढ़ना है। रिपोर्ट आई यूनाइटेड स्टेट के national security adviser Jake Sullivan, इन्होंने मार्च 16 को वार्निंग करी रशिया को कि भाई अगर आप इसमें युद्ध के दौरान जो है केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन का इस्तेमाल करेंगे तो इसके आपको सीवियर प्राइसेस पे करने पड़ेंगे, यानी इसके रिजल्ट जो है काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होंगे। ये कुछ चीज़ें हैं। रशिया भी एलिगेशन लगाता है यूक्रेन के अंदर यूएस जो है वो बायोलॉजिकल और केमिकल वेपन जो है वो बना रहा है। लेकिन सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि आखिर केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन्स का मतलब क्या होता है। केमिकल वेपन्स का मतलब होता है जो टॉक्सिन होते हैं, केमिकल सब्सटेंसेज इसके अंदर होते हैं, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें इस्तेमाल की जाती है जैसे आर्टिलरी सेल्स और ग्रेनेड्स में। और मेन मकसद ये होता है कि आप एक तरीके से फोर्सेस को हार्म करें, सेंसरी इरिटेशन क्रिएट करें, या उसकी वजह से डेथ भी हो सकती है। और वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के दौरान काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया गया। बहुत सारी गैसेज होती हैं जैसे केमिकल्स होते हैं, जैसे क्लोरीन हो गया, फोसजीन हो गया जो कि एक सफोकेटिंग गैस है, मस्टर्ड गैस है जिसकी वजह से स्किन बर्न करने शुरू कर देती, ये इसके अंदर इस्तेमाल किया जाता है। 2017 में Syrian president Bashar al Assad, इन्होंने एक तरीके से इनके अगेंस्ट एलिगेशन लगा कि इन्होंने एयरफोर्स द्वारा इस तरह के बम जो हो वहाँ पर इस्तेमाल किए गए और जिसके अंदर टॉक्सिक सरीन नर्व एजेंट इस्तेमाल किया गया और बड़ी संख्या में क्लोरीन बम जो है सिविलियन एरिया पर गिराए गए, जिसकी वजह से मल्टीपल डेथ हुए। हालांकि सीरियन गवर्नमेंट और इनके मिलिट्री अलाई रशिया ये बताती है कि कोई केमिकल वेपन का इस्तेमाल नहीं हुआ। एक बार फिर से ये न्यूज़ में आया 2018 और 2020 में, जब केजीबी के ऑफिसर सर्जेई स्क्रिपाल इनके और इनके डॉटर जो इनके अगेंस्ट इसका असाइनेशन को लेकर अटेम्प्ट किया गया। और इसी तरीके से Russian opposition leader Alexei Navalny in 2020 इनके अगेंस्ट भी रिपोर्ट आई कि इस तरह के केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन का इस्तेमाल किया गया है। और बहुत अगर आप देखेंगे चाहे वो रशिया हो, यूएस हो, बड़े लेवल पर, हाई लेवल पर स्टॉक पाइल्स इनके पास है केमिकल वेपन्स का during the cold war. Biological weapon थोड़ा डिफरेंट होता है। बायोलॉजिकल वेपन में डिजीज़ कोजिंग ऑर्गेनिजम्स का इस्तेमाल किया जाता है जो वायरसेस, बैक्टीरिया या दूसरे टॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं, और इसका मकसद ये होता है कि डेलिबरेटली इन्फेक्ट करे, कोज करे, जिसकी वजह से लोगों की डेथ हो, और एंथ्रेक्स हो, स्मॉल पॉक्स, प्लेग और दूसरे इस तरह के कॉमन टॉक्सिन जो इस्तेमाल किए जाते हैं और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल हुए थे। इवन अगर आप देखोगे जब कोविड नाइन्टीन इनिशिएट शुरू हुआ तो कोविड नाइन्टीन के ओरिजिन को लेकर भी चाइना पर एलिगेशन लगा कि क्या चाइना ने इसको बायो वेपन की तरह इस्तेमाल किया है, ये भी कहीं ना कहीं एक एलिगेशन था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान जर्मनी के में रिपोर्ट आई कि इसने अपने अलाइड आर्मी जो सॉरी जो इनके एनिमीज़ हैं उनके अगेंस्ट इस तरह के वेपन का इस्तेमाल किया है। और जापान के अगेंस्ट भी एलिगेशन लगा कि इन्होंने ब्यूबोनिक प्लेग का इस्तेमाल किया है, और ये कहीं ना कहीं अलाइड प्रिजनर ऑफ वार या ह्यूमन के मामले में उनको डैमेज करने के लिए। और इस कॉन्टेक्स्ट में इसी दौरान सेकेंड वर्ल्ड वॉर में यूएस हो, यूके हो, जर्मनी, रशिया, ये कंटिन्यू इस तरह की चीज़ों को लेकर न्यूज़ में रहे, चाहे रिसर्च एंड डेवलपमेंट फैसिलिटीज़ को लेकर हो या बायोलॉजिकल एजेंट की स्टडी को लेकर हो। कोल्ड वॉर के दौरान भी सोवियत यूनियन जो है अपने बायोलॉजिकल वेपन प्रोग्राम के अंडर, जिसको बायो प्रिपेरेट करके बोला जाता है, इसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया इन्होंने और बड़ी संख्या में इन्होंने स्टॉक पाइल्स जो है वायरसेज और इन्फेक्शंस के अपने यहाँ पर मेंटेन किए। अब बात करते हैं कि इन सब चीज़ों को रोकने के लिए क्या कोई ऐसी प्रोटोकॉल, कोई एग्रीमेंट है। 1925 में एक एग्रीमेंट हुआ था जिसको जिनेवा प्रोटोकॉल 1925 बोलते हैं। वर्ल्ड वार के दौरान काफ़ी बड़ी, काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से लगभग वन ट्वेंटी एक लाख चौबीस हज़ार दो सौ टन क्लोरीन का इस्तेमाल किया गया, मस्टर्ड का इस्तेमाल किया गया, केमिल केमिकल एजेंट्स का इस्तेमाल किया गया, जिसकी वजह से नब्बे हज़ार से ज़्यादा ट्रूप्स जो वो इससे एक्सपोज हुए, या तो वो इंजर हो गए या उनकी डेथ होगी, राइट। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे केमिकल वेपन को रोकने के लिए, इस थ्रेट को रोकने के लिए जिनेवा प्रोटोकॉल साइन किया गया 1925 में और ये 1928 में लागू हो गया। 1925 का जो प्रोटोकॉल है ये प्रोहिबिट करता है कि कंट्रीज जिसमें केमिकल और बायोलॉजिकल वारफेयर को इस्तेमाल नहीं करेगी, और रशिया ने भी इसको साइन किया है। हालांकि इसमें अगर आप देखेंगे ये प्रोहिबिट नहीं करता कंट्रीज़ को कि आप डेवलप करें, प्रोड्यूस करें या प्रोसेस करें। आप ये इस्तेमाल करने को तो रोकता है, बट यहाँ पर ये बोला गया कि ये प्रो, आ, इसके प्रोड्यूसिंग में, डेवलप में या प्रोसेसिंग में आ, एक तरीके से कंट्रोल नहीं करता, ये केवल बैन करता है ड्यूरिंग वार। इवन ये तब अलाउ करता है, मान लेते हैं कि एक पार्टी ने साइन नहीं किया तो उसके अगेंस्ट इस्तेमाल किया जा सकता है, बदले में रिटेलिएशन में वो भी इस्तेमाल कर सकती है। तो इस प्रोटोकॉल का कोई मतलब नहीं था। इसके बाद बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन 1972 हुआ। इसके अंदर इंटरनेशनल डिस्कोर्स के अंदर बायोलॉजिकल और केमिकल वेपन्स के इस्तेमाल में एक और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, तो इसमें 1972 में एग्रीमेंट हुआ, 1975 में ये इम्पैक्ट में आया और 182 कंट्रीज ने इसमें साइन किया। इसके अंदर ये प्रोहिबिट करता है कि development, production, acquisition, transfer, stockpiling और use of biological and toxin weapon को ये प्रोहिबिट करता है और रिक्वायर करता है कि जिन जिन कंट्री के पास स्टॉक पाइल्स है उनको डिस्ट्रॉय करेंगे, चाहे वो बायोलॉजिकल वेपन है। दूसरा, टेक्नोलॉजी को ट्रांसफ़र नहीं करेंगे दूसरी कंट्री को। और ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की रिक्वेस्ट पर इन्वेस्टिगेशन जो है वो कर सकता है। इसके अलावा ये मानता है कि इसमें रिव्यू कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए ताकि इफेक्टिवनेस हो और नेगोशिएशन हो इस ट्रीटी को लेकर। हालांकि इन सब के बावजूद भी 1972 में क्योंकि रशिया शामिल था, लेकिन उन सब के बावजूद भी रशिया ने बड़े लेवल पर स्टॉक पाइल इसके अंदर हासिल करे, चाहे केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन बड़ी संख्या में लोग एम्प्लॉयड हुए। तो 1992 में इसके बारे में कंफर्म हुआ, तो इस ट्रीटी का जो है वो कहीं ना कहीं शॉर्टफॉल हुआ कि वेरिफिकेशन प्रोसेस जो है वो प्रोवाइड नहीं करता। इसको लेकर फिर केमिकल वेपन कन्वेंशन 1993 हुआ, उसके अंदर वेरिफिकेशन पर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया गया और नाइन लगभग 188 कंट्रीज जिसमें 98% इस तरह की वर्ल्ड पॉपुलेशन कंसिस्ट होती है वो इसकी पार्टीज है। इसमें और ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल बनाया गया, जो वेरिफिकेशन प्रोसेस है उसको और ज़्यादा स्ट्रिक्ट किया गया कि कहीं पर भी किसी भी टाइम कभी भी और बिना किसी राइट और रिफ्यूज़ के आपको वेरिफिकेशन हो सकता है। और अगर कोई कंट्री अगर वेरिफिकेशन से मना करती है तो उसके अगेंस्ट जो वो इंक्वायरी हो सकती है, सैंक्शन लगाए जा सकते हैं और इंटरनेशनल कोऑपरेशन आपको करना पड़ेगा। अगर मान लेते हैं कि रशिया इसमें एक तरीके से यूज़ करने में या एक तरीके से एक्सेस नहीं प्रोवाइड करता तो उस कॉन्टेक्स्ट में उनके अगेंस्ट प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के थ्रू। इसके अलावा क्योंकि इस तरह का जो इशू है रशिया के जो ओपोजिशन लीडर एलेक्सी नेवलेनी के केस में हुआ था, जब रशिया ने एक्सेस करने से या इंक्वायर करने से इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में मना कर दिया था, तो इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में ये पूरी की पूरी न्यूज़ जो है वो इम्पोर्टेंट है। एक्सप्लेन सेक्शन के अंदर इसको डिस्कशन किया गया।
इसके बाद बात करेंगे एक्सप्लेन में एक और टॉपिक है कि अपकमिंग प्लास्टिक पोल्यूशन को लेकर क्या ग्लोबल ट्रीटी है या क्या वैश्विक संधि है, उसके बारे में जानकारी दी गई है। मार्च 2022 को यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट असेंबली ने डिसीजन लिया कि इंटरनेशनली लीगली बाइंडिंग इंस्ट्रूमेंट जो 2024 तक प्लास्टिक पोल्यूशन को एंड करेगा, ये एग्रीमेंट होगा और इसमें 175 कंट्री जो है वो पार्टिसिपेट कर रही थी। इसका मकसद ये है कि एफिशिएंटली हमें रिड्यूस करना है नेगेटिव इम्पैक्ट जो प्लास्टिक पोल्यूशन का हो रहा है उसको लेकर। और जो थीम थी यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट असेंबली की, strengthening action for nature to achieve the sustainable development goal, ये इसका कहीं ना कहीं थीम के अंदर रखा गया। अब रेजोल्यूशन क्या है? रेजोल्यूशन बहुत ही सिंपल है कि 2024 तक हमें लीगली बाइंडिंग जो है वो एक एग्रीमेंट करना जिसमें प्लास्टिक के जो साइकिल है उसको कहीं ना कहीं इस्तेमाल कर रिड्यूस करना, रीयूजेबल रिसाइकलेबल हो या प्लास्टिक पोल्यूशन को हमें कैसे काउंटर करना है, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इम्प्रूव्ड इंटरनेशनल कोलैबोरेशन हो चाहे साइंटिफिक और TECHNICAL कोऑपरेशन में अमंग द मेंबर स्टेट. इसके अलावा यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम एक कॉन्क्लेव शेड्यूल कर रहा है। और इसके अलावा यहाँ पर ही बताया गया कि बेस्ट प्रैक्टिस जो है शेयर की जाएगी इस पूरे इनिशिएट के अंदर जो मेंबर कंट्री होगी उसमें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और पेरिस एग्रीमेंट के बाद ये सिग्निफिकेंट एनवायरमेंटल मल्टीलेटरल डील होगी जिसका इम्पैक्ट जो है वो बड़े लेवल पर देखने को मिलेगा। इसके अंदर प्राइवेट सेक्टर हो, लोकल, रीजनल और ग्लोबल लेवल पर हो, इन स, इन सब का एक तरीके से इम्पोर्टेंट इनके अंदर रोल होगा। और इसके अगर आप देखेंगे कि क्या कंसिडरेशन है इस तरह की चीज़ों के पीछे, हमें प्लास्टिक का जो डिज़ाइन होता है वहाँ से लेकर वेस्ट मैनेजमेंट तक एक प्रॉपरली जो साइकिल होता है उसमें पॉलिसीज़ को इंडिकेट करना पड़ेगा। और ये ट्रीटी जो है ये नेशनल और इंटरनेशनल कोऑपरेटिव को प्रमोट करती है। इसके अलावा इसके अंदर अगर आप देखेंगे एलिमिनेट करना है प्लास्टिक पोल्यूशन को और प्री इम्प्लीमेंटेशन स्टेजेस पर होगी तो इसके अंदर जितने भी मेंबर कंट्री होगी उन सब के असेसमेंट के बेसिस पर भी प्रोग्रेस या रिजोल्यूशन किया जाएगा। इनके अलावा अगर आप देखेंगे इसके अंदर क्योंकि अगर आप देखें फिफ्टीथ जो एनिवर्सरी थी भारत ने भारत में और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की, उस टाइम पे भारत ने कमिटमेंट किया था कि 2018 में प्राइम मिनिस्टर साहब ने कि एलिमिनेट करेंगे सिंगल यूज़ प्लास्टिक को। 2018 में इंडिया में जब वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे सेलिब्रेशन हुआ तब इसकी थीम थी this call of India provide the moment leading to significant action on plastic pollution and global culminating in the historic and its adaptation. यानी जो थीम रखी गई थी 2018 में बीटिंग प्लास्टिक पोल्यूशन इंडिकेट करता है कि भारत कितना रिस्पॉन्सिबल एक कंट्री इस पूरे सिनेरियो को लेकर, तो इसके बारे में जानकारी दी गई है।
इसके बाद यहाँ पर this power is tax free करके एनवायरनमेंट को लेकर ये एक न्यूज़ है और इसके बारे में पढ़ेंगे। बेसिकली यहाँ पर बात की जा रही है कि जब twenty six United Nation climate change conference हो रही थी तब भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब ने कमिटमेंट किया था कि 2030 तक भारत को 1 बिलियन टन तक कार्बन एमिशन को कम करना पड़ेगा और 2070 तक भारत जो है नेट जीरो एमिशन करेगा। और इसके अलावा हम लोग अपनी एनर्जी का 50% रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू जनरेट करेंगे और इसके लिए ज़रूरी क्या है कि ग्रीन एनर्जी पर इन्वेस्टमेंट किया जाए। 2000 अगर आप देखेंगे 21 तक भारत में जो ग्रीन एनर्जी या रिन्यूएबल एनर्जी का जो हिस्सा है वो इंक्रीज हुआ है, लगभग डबल हो चुका है। इसके अलावा 2030 तक इस टारगेट को अचीव कर रहा है कि 50% जो एनर्जी होगी वो ग्रीन एनर्जी से प्रोड्यूस हो। इसके लिए भारत को चाहिए कि 4.5 ट्रिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट हो, यानी ह्यूज इन्वेस्टमेंट चाहिए। इसको लेकर क्लाइमेट फाइनेंस लीडरशिप इनिशिएटिव जो है वो यूनाइटेड किंगडम के साथ हमने स्टार्ट किया था ताकि जो गैप है, जो फंडिंग है, फाइनेंशियल इश्यूज है उसको आ, कहीं ना कहीं फिलअप किया जा सके। और यूरोपियन यूनियन का जो एक इनिशिएटिव है वो हमारे जोग्राफिकल और नेचुरल रिसोर्सेज के पर्सपेक्टिव से वो इम्पोर्टेंट है और इसके अंदर प्राइवेट पार्टिसिपेशन का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो रोल होगा ताकि सस्टेनेबल इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को के अंदर इन्वेस्टमेंट भी हो, जिसकी वजह से एनवायरनमेंट पर जो प्रेशर हो रहा है, प्रेशर पड़ता है उसको रिड्यूस भी किया जा सके। COP twenty six conference of party twenty six के अंदर आ, बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई पब्लिक और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट दोनों को इंक्रीज़ किया जाए और इसके अंदर सोलर पावर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। 2030 तक भारत सरकार का लक्ष्य है कि 450 गीगावाट हमें एनर्जी कैपेसिटी को जनरेट करना है और इसके लिए ज़रूरी क्या है बड़े लेवल पर क्योंकि कैपिटल एक्सपेंडिचर होगी। अगर आप देखेंगे विंड एनर्जी की बात करते हैं तब उसमें बड़े लेवल पर कैपिटल एक्सपेंडिचर होती है और मेंटेनेंस खर्चा भी होता है एज़ कंपेयर टू सोलर। इसलिए सोलर एनर्जी का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो रोल इसमें होने वाला है। और आप एक इंटरेस्टिंग एग्जांपल दिया गया कि भारत के अंदर क्योंकि दुनिया का सातवां सबसे बड़ा कंट्री है तो यहाँ पर कैपेसिटीज़ भी बड़े लेवल पर डेवलप की जा सकती है, खासकर ऐसी ज़मीन जिसका इस्तेमाल नहीं हो रहा किसी अन्य पर्पज़ से, जैसे राजस्थान में भादला सोलर पार्क है जिसके अंदर जो दुनिया का इस तरह का सबसे बड़ा सोलर पार्क है, 2245 मेगावाट की एनर्जी कैपेसिटी रखता है और एशिया और मिडिल ईस्ट के लिए एक तरीके से इंस्पिरेशन की तरह ये भी है। और जब भारत को अपने गोल्स को हासिल करने हैं तो इस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट एक इंडिकेशन करता है। तो भारत अगर ये टारगेट अचीव करता है तो अभी जो 8.24 लाख जॉब जो है, यानी लगभग साढ़े आठ लाख, सवा आठ लाख जो है जॉब क्रिएट होती है, तो जॉब भी बढ़ेगी, एनवायरनमेंट को जो नुकसान होता है उससे भी बचेंगे, एनर्जी प्रोड्यूस होगी और ऑयल पर जो हमारी डिपेंडेंसी है उसको भी हम रिड्यूस कर सकते हैं। और मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है, हमने जो इंटरनेशनल लेवल पर कमिटमेंट किए हैं उनको फॉलो, उनको कहीं ना कहीं फुलफिल कर सकते हैं। इसके अलावा दो छोटी छोटी न्यूज़ जो है, जैसे जो पैसिफिक आइलैंड है समोआ, यहाँ पर कोविड आउटब्रेक के जो केसेज है वो देखने को मिले। हालांकि एक ही केसेज है, लेकिन वहाँ पर लॉकडाउन जो है उन्होंने इम्पोज कर दिया है। और बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे आइलैंड हैं जो कोविड से अभी अपने आप को बचाए हुए थे, लेकिन वहाँ पर भी इस तरह के केसेज जो है वो देखने को मिले हैं। इनके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि जो छोटे-छोटे आइलैंड हैं, जो पैसिफिक आइलैंड हैं, इन पर इस तरह के इम्पैक्ट जो है वो आपको देखने को मिलेंगे। ये आइलैंड जनरली न्यूज़ में रहते हैं, किस कॉन्टेक्स्ट में, कभी क्लाइमेट चेंज को लेकर या जो सी लेवल, जो वाटर लेवल है वो इंक्रीज हो रहा है उस कॉन्टेक्स्ट में न्यूज़ में रहते हैं, लेकिन इस कॉन्टेक्स्ट में भी ये पूरे के पूरे आइलैंड जो वो न्यूज़ में है। तो इसी के बारे में यहाँ पर भी डिस्कशन किया गया है। मार्शल, माइक्रोनेशिया, नोरू, बहुत सारे आइलैंड हैं जो पैसिफिक आइलैंड नेशन की तरह कंसिडर किए जाते हैं। इसके बाद लास्ट न्यूज़ जो हम पढ़ेंगे, यूनाइटेड नेशन की न्यू अफगानिस्तान मैंडेट जो फोकस करता है इक्वलिटी इंक्लूजन पर, और यहाँ पर एक रेजोल्यूशन पास हुआ अफ़गानिस्तान को लेकर जिसमें 14-0 से वोट हुआ। रशिया ने अब्सटेन किया, रशिया ने इसके अंदर पार्टिसिपेशन नहीं किया गया है। तो इसमें यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल ने एक मैंडेट जो है वो अप्रूव किया अफ़गानिस्तान को लेकर। क्या इंपॉर्टेंट बातें बताई गई है कि भाई ये मैंडेट करता है कि अफ़गानिस्तान के अंदर जेंडर इक्वलिटी को प्रमोट करना है, महिलाओं और लड़कियों के लिए एम्पावरमेंट के बारे में बात करता है, अफ़गानिस्तान में ह्यूमन राइट्स के बारे में बात करता है और गवर्नमेंट में इंक्लूसिव होना चाहिए, सबकी भागीदारी होनी चाहिए और सबका रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, राइट। 14-0 से ये अडोप्ट एक रेजोल्यूशन जो है वो अडोप्ट किया गया है। इसके अलावा अफ़गानिस्तान में के लोगों को जो अनप्रेसिडेंट चैलेंज और अनसर्टेनिटी है ये फेस करनी पड़ रही है। यहाँ पर पीस एंड स्टेबिलिटी को प्रमोट करना ये एक इम्पोर्टेंट पार्ट होगा। इसके अलावा बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट इशू जो चैलेंजेस फेस कर रहे हैं उसको लेकर अर्जेंट और म्यूचुअली रीइंफोर्स करना है इस तरह के स्टेप्स को। इनके अलावा अगर आप देखेंगे तालिबान के अंदर, तालिबान जब से सत्ता में आया यहाँ पर, उसके बाद काफ़ी चीज़ें जो है वो डिफ़िकल्ट हो रही है। ग्रे ग्रेव ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस ये फेस कर रही कंट्री और लगातार अगर आप गवर्नमेंट की बात करते तो इंक्लूसिव वहाँ पर नहीं है। जब हालांकि ऑफिशियली इन्होंने तालिबान का नाम नहीं लिया, लेकिन ये बताया कि तालिबान के जो ऑल पॉलिटिकल एक्टर्स और ऑल रिलेवेंट स्टेक होल्डर उनसे बातचीत करी गई है। प्रमोट करना इंक्लूसिवनेस को, रिप्रेजेंटेटिव पार्टिसिपेटरी हो और इसके अलावा नेशनल, प्रोविंशियल और लोकल लेवल पर बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के जेंडर बेस्ड, रिलीजन और एथनिसिटी के बेस पर कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, सबको इसमें राइट मिलना चाहिए। तालिबान में जो नई सरकार है उसमें मोस्टली पश्तून हैं और उसमें महिलाओं की भागीदारी नहीं है। 1996 2001 में जब इनकी सरकार बनी थी, सरकार बनी तो नहीं थी, खुद ही बनाई थी, तब इन्होंने क्या किया था कि महिलाओं को एजुकेशन से या पब्लिक लाइफ से कम्प्लीटली बैन कर दिया था। अभी कुछ लेवल पर ये स्कूल्स को ओपन कर रहे हैं और हालांकि महिलाओं को काम को लेकर भी इन्होंने काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन लगाया कि कुछ पर्टिकुलर एरिया के अंदर ही ये काम कर सकते हैं। इसके अलावा इंटीग्रेट करना है जेंडर मेन स्ट्रीमिंग को लेकर, वुमेंस के लिए इक्वलिटी के बारे में बात की गई है, गर्ल्स के एम्पावरमेंट को लेकर और उनके फुल प्रोटेक्शन हो, ह्यूमन राइट्स को लेकर एजुकेशन को इंक्लूड किया जाए, सबका पार्टिसिपेशन हो, सेफ पार्टिसिपेशन हो, एंगेजमेंट हो, लीडरशिप हो, वुमेंस को भी डिसीजन मेकिंग में शामिल किया जाए। ये कुछ चीज़ें जो इसके अंदर मेंशन की गई। और अर्जेंट यहाँ पर एक तरीके से फंडिंग की ज़रूरत है ताकि जो डायर इकोनॉमिक और ह्यूमैनिटेरियन सिचुएशन है उसको कहीं ना कहीं उसे कहीं ना कहीं बचाया जा सके। ये कुछ चीज़ें जो इसके अंदर मेंशन करी गई है। और ये भी बताया गया कि अफ़गानिस्तान को ये कोशिश करनी होगी कि जो इनका जो एरिया है वो किसी भी एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप को या टेररिज्म जैसे एक्टिविटीज़ के लिए एक तरीके से एक सेफ प्लेस ना बने। और यहाँ पर ये बताया गया कि अफ़गानिस्तान तब तक प्रॉस्पर नहीं कर सकता जब तक आधी पॉपुलेशन को यानी महिलाओं को एजुकेशन और काम करने में इसमें परमिशन नहीं दी जाती। तो आज के the Hindu में टॉपिक्स की जो रेंज है बहुत ज़्यादा थी, लेकिन हमने कोशिश करी कि जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उसको समराइज फॉर्म में जो आप लोगों से डिस्कशन करें। फिलहाल the Hindu में इतना ही, और जो दो चार सवाल पूछे गए हैं उनको ज़रूर आप कमेंट करिए। धन्यवाद, जय हिंद।